दोस्तों, वसीयत कैसे तैयार करनी चाहिए और वसीयत को चैलेंज किन किन ग्राउंड्स पर किया जा सकता है, इन दोनों सब्जेक्ट्स पर हमने वीडियो पोस्ट किए हुए हैं। उनमें वसीयत के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं, इसलिए अगर वो वीडियोज़ आपने नहीं देखे तो उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप ज़रूर देखें। काफ़ी बार जब किसी मुस्लिम व्यक्ति की वसीयत बनाई जाती है तो लोग वसीयत बनाने के लिए ज़रूरी प्रिंसिपल्स को तो फॉलो कर लेते हैं, लेकिन मुस्लिम लॉ में वसीयत के लिए स्पेसिफिक प्रोविजंस हैं, उनका लोगों को ध्यान ही नहीं रहता, इसलिए वो वसीयत आगे जाकर तकनीकी कमी के कारण कैंसिल हो जाती है। दरअसल मुस्लिम वसीयत के लिए Shariat में कुछ प्रोविजंस किए गए हैं जिनको फॉलो किया जाना भी ज़रूरी होता है, और आज के वीडियो में हम उन्हीं प्रोविजंस को समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो को शुरू करने के पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको लीगल नॉलेज के वीडियोज़ रेगुलर मिलते रहें। दोस्तों, हमें Instagram और Facebook पर फॉलो करने के लिए भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। बिना देरी किए सब्जेक्ट पर आगे बढ़ते हैं। हालांकि मुस्लिम विधि में वसीयत के बारे में अलग-अलग विद्वानों की अलग-अलग राय रही है, लेकिन कुछ नियम हमारे देश के संदर्भ में सर्वमान्य हैं जिनके आधार पर हमारे देश में मुस्लिम वसीयत की जानी चाहिए। हर मुस्लिम को ये अधिकार है कि वो अपनी प्रॉपर्टी किसी के फेवर में वसीयत कर सकता है या फिर वक्फ के रूप में हमेशा के लिए अल्लाह को दे सकता है। वसीयत का कोई भी उद्देश्य हो सकता है, लेकिन वो इस्लाम में प्रतिबंधित नहीं होना चाहिए। वसीयत के ज़रूरी तत्वों के बारे में बात करें तो सबसे पहली शर्त ये है कि वसीयत करने वाला और वसीयत लेने वाला इसके लिए योग्य होने चाहिए। योग्य होने से मतलब है कि वसीयत करने वाला वयस्क हो और स्वतंत्र सहमति देने के लिए सक्षम हो, यानी कि दिमागी तौर पर एकदम सही होना ज़रूरी है। अगर कोई मुस्लिम आत्महत्या के प्रयास और मरने के बीच के टाइम में कोई वसीयत करता है तो वो मान्य नहीं होगी, क्योंकि ये माना जाता है कि उस टाइम कोई व्यक्ति सही डिसीजन लेने में सक्षम नहीं होता। फिर जिस पार्टी के फेवर में वसीयत की जाए वो मुस्लिम या गैर मुस्लिम कोई भी हो सकता है, वयस्क या अवयस्क हो सकता है, या फिर कोई संस्था भी हो सकती है, लेकिन ऐसा व्यक्ति वसीयत करने वाले की डेथ के टाइम में अस्तित्व में होना ज़रूरी है। अगर किसी गर्भ वाले बच्चे के फेवर में वसीयत की गई है तो ये ज़रूरी है कि वो बच्चा वसीयत करने के छः महीने के भीतर जन्म ले चुका हो। वसीयत एक से ज़्यादा लोगों को भी की जा सकती है। दोस्तों, मुस्लिम वसीयत के बारे में एक नियम ये भी है कि वसीयत उत्तराधिकारी के फेवर में नहीं की जा सकती, लेकिन बाकी के उत्तराधिकारी इसके लिए सहमति दे दें तो फिर वसीयत किसी उत्तराधिकारी के फेवर में भी की जा सकेगी।
मुस्लिम वसीयत के लिए सबसे बड़ी रोक ये है कि कोई मुस्लिम अपनी एक तिहाई प्रॉपर्टी से ज़्यादा की वसीयत नहीं कर सकता। अगर कोई एक तिहाई से ज़्यादा हिस्से की वसीयत करना चाहता है तो उसे पहले बाकी सारे उत्तराधिकारियों की सहमति लेनी ज़रूरी है। जहां किसी मुस्लिम के कोई उत्तराधिकारी ही नहीं हो, वहां वो एक तिहाई से ज़्यादा की वसीयत अपनी मर्जी से कर सकता है, लेकिन उत्तराधिकारी होने की स्थिति में उसे एक तिहाई से ज़्यादा की वसीयत करने के पहले सहमति लेनी ज़रूरी होगी। एक बात और कि अगर किसी मुस्लिम ने शादी मुस्लिम विधि के अनुसार नहीं की बल्कि स्पेशल मैरिज एक्ट के अनुसार कर ली है, तो भी वो अपनी सारी प्रॉपर्टी की वसीयत उत्तराधिकारियों की सहमति के बिना कर सकता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि स्पेशल मैरिज एक्ट में शादी करने के बाद उस व्यक्ति पर मुस्लिम लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। बात करें कि यदि किसी मुस्लिम ने एक तिहाई से ज़्यादा हिस्से की वसीयत बिना उत्तराधिकारियों की परमिशन या सहमति के कर दी तो क्या होगा? ऐसी स्थिति में एक तिहाई भाग से ज़्यादा की वसीयत को प्रभावी नहीं माना जाएगा। इसके बाद ये नियम भी इम्पोर्टेंट है कि मुस्लिम वसीयत में कोई शर्त नहीं जोड़ी जा सकती। अगर कोई शर्त जोड़ी जाती है तो वसीयत तो प्रभावी ही रहेगी, लेकिन वो शर्त शून्य मानी जाएगी। एक और बात कि मुस्लिम वसीयत उसे करने वाले की डेथ होते ही तुरंत लागू होती है। अगर किसी वसीयत को भविष्य में लागू करने की कोई कंडीशन रख दी गई है तो वो वसीयत ही शून्य हो जाएगी। और ऐसे ही अगर कोई वसीयत किसी भावी घटना के घटने पर निर्भर करती हो तो भी इस प्रकार की वसीयत शून्य मानी जाएगी। तो दोस्तों, हिंदू लॉ में और इंडियन सक्सेशन एक्ट में वसीयत के बारे में कोई विशेष पाबंदियां नहीं लगाई गई हैं जितनी मुस्लिम लॉ के बारे में है। इसलिए ही मुस्लिम वसीयत करते टाइम इन सब बातों को ध्यान में रखना ज़रूरी हो जाता है। ध्यान रहे कि वसीयत कैसे करें, इसके लिए वो ही सारे प्रिंसिपल लागू होंगे जो हमने दूसरे वीडियोज़ में बताए हैं, लेकिन मुस्लिम वसीयत करते टाइम इन एक्स्ट्रा चीज़ों को भी ध्यान में रखना ज़रूरी है। उम्मीद है वीडियो की जानकारी को आप ठीक से समझ पाए होंगे। आपके और भी कोई डाउट्स हैं या आप अपने किसी मैटर पर मुझसे डिस्कस करने के लिए बात करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर WhatsApp या फिर फ़ोन कॉल करके कॉल बुक भी करवा सकते हैं। ऐसी ही इंटरेस्टिंग जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।